दोस्तों आजकल washing machine लगबाग घरगर की जोरत बन गई है और market में कही तरह की washing machine मौजूद हैं इनमें semi-automatic और fully automatic machine शामिल हैं और fully automatic में भी तो category top load और front load शामिल हैं कुछ लोगों को washing machine खरेते समय confusion होता है क्योंने कौन सी washing machine लेनी चाहिए तो अगर आप भी इस बात को लेकर confusion तो बस इस वीडियो को एंट तक पूरा देख लें, आपका सारा confusion दूर हो जाएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और में दोस्तों के साथ share करना ना भूलें, पहले बात करते हैं, semi-automatic washing machine की, तो semi-automatic washing machine है थोड़ी सस्ती होती है, और जो लगबग 6-4 रपे से जाती हैं, और इसी वज़े से जाता तर घरों में इनी washing machine का अस्तमाल होता है, इनमें दो drum या tub लगे होते हैं, इसमें पहले drum में कपड़े धोय जाते हैं, दूसरे drum में कपड़े सुखाये जाते हैं, और इस machine में कपड़े धोने का तरीका इस प्रकार होता है कि कपड़े क्पड वाले ड्रम में पाले पानी डाला जाता है, इसके बाद डिटर्जन पाऊडरर डाला जाता है, और फिर इसमें कपड़ डाल कर मशीन कौन कर दिया जाता है। दोस्तों, उनकी कीमत कम होती है और ये मशीन साइज में कुछ बढ़ी होती है और इसी वज़े से ये ज़ाला जगा घेडती है और चलती मशीन के बीच में भी धोने के लिए कप्रे ड्रम में डाल सकते हैं और इस मशीन में पानी खुदी भड़ना पडता है और निकालना पाते हैं इसके लिए कपड़ों को मशीन से निकाल कर उन पर ब्रश करना पड़ता है, इनमें कपड़ों की सफाई अच्छे से नहीं हो पाती है, एक ड्रम में कपड़े धुलने के बाद उसे दूसरे ड्रम में डालने पड़ते हैं, इसमें थोड़ी महनत तो लगती है, साथ ही समय खराबी होता है लेकिन अब अगर हम बात करmeal फुली आटूमाटिक मशीन की तो यह मछीन महग्य होती है और इनमें सर्फ एक ही ड्रम लगा होता है उसी में कपले धुलते Still और सूकते है और इस मशीन में कपले धोने का तरिकर स्ट्रस होता है कि इसमें कपड़े एक बार डालने के बाद ये मशीन अपना पूरा काम खुदी कर देती है इसके ड्रम में पहले पानी और सरफ डाल कर कपड़े डाले जाते हैं और फिर इसमें से आपके कपड़े सूख कर बहार निकलते हैं दोस्तों fully automatic washing machine का size चोटा होता है और एक कम जगा खेड़ती हैं और washing machine में एक बार कपड़े डालने के बाद ये पूरी तरह धुलका और सूख करी बाहर निकलते हैं और हातों से कपड़ों को बिल्कुल भी नहीं धोना पड़ता है और इसमें काफी समय बसता है जिससे कपड़ों की सफाई अच्छे से होती है लेकिन ही fully automatic washing machine भी दो तरह की होती है जिसमें पहली है top loading washing machine इसमें कपड़े डालने वाले drum का मूँ semi automatic machine की तरह ऊपर की ओर होता है और इसी वज़े से top loading machine कहते हैं इस machine को चलाने के बाद भी आप इसमें extra कपड़े पानी और detergent डाल सकते हैं और कपड़े धोते समय बीच में बिजली चली जाए तो कपड़ों को बहार निकाल सकते हैं और कपड़े धोने के लिए कुछ कमपनियां गरम पानी या भाप का अस्तेमाल करने की सुविदा भी देती हैं और दूसरी है front loading washing machine इस machine में गवार पानी, सरफ और कपड़े डाल का चलाने के बाद इसमें extra पानी, सरफ और कपड़े नहीं डाल सकते हैं कपड़े धोनी के लिए इसमें पानी को गरम भी किया जा सकता है साथी भाप से भी कपड़े धोनी का option मिलता है इसमें कपड़े बहुत ही अच्छी तरीके से साफ होते हैं हाला कि इसमें कपड़े डालनी के लिए बहुत चुकना पड़ता है और अगर कपले धोते समय बीच में ही बिजली चली जाए तो आपका पड़ों को बहार नहीं निकाल सकते और दोस्तों इस तरह कि वाशिंग मशीन की शुरुआती कीमत 17,000 रुपए के आसपास है तो दोस्तों अब आपको समझ आगे होगा कि सैमी और फुली आटमाटिक वाशिंग मशीन में क्या फर्क होता है